हेलो my dear students, एक बार फिर से आपका स्वागत है और आज आपके लिए लेकर आया हूँ the French Revolution के कुछ बड़े इंपॉर्टेंट मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। और इससे पहले मैं बहुत सारे वीडियोस आपको दे चुका हूँ, तो आप प्लेलिस्ट सेक्शन में जाकर देख सकते हैं। लेकिन ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो है आपको इसलिए दे रहा हूँ because आने वाले टाइम में आपको जितने भी कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस होंगे वो सब ऐसे ही होने वाले हैं। तो यहाँ फर्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, On which day was the city of Paris in a state of alarm? आपको वो दिन बताना है जब पेरिस में बहुत ज़्यादा रश था, नॉइज था, या ये कहीं क्रांति जैसी आवाज़ आ रही थी। तो ऑप्शंस आपके सामने गिवन है, उसके बेसिस।
तो यहाँ राइट आंसर जाता है 14 जुलाई 1789। अब चलते हैं क्वेश्चन टू के लिए। How many prisoners were release from Bastille? Bastille जिसे राजा की डिस्पोटिक पावर का एक सिंबल माना जाता था कि राजा अपनी क्रूरता दिखाता है वहाँ से, तो उस वहाँ से कितने प्रिजनर्स को, कैदियों को रिहा किया गया था? तो यहाँ राइट आंसर जाता है option yes C, option C seven है। When did Louis sixteen ascend the throne of France? उन्होंने राज, फ्रांस का जो है राजा यानी कब बने थे लुइस सिक्सटीन? तो यहाँ पर जो ईयर आपको वो बताना है, तो ये राइट आंसर यहाँ जाता है ऑप्शन थ्री, सॉरी हम कहेंगे ऑप्शन डी है, यानी 1774। अब चलते हैं क्वेश्चन फोर के लिए। जो टाइल है ये क्या था एक्चुअल में, तो ऑप्शन के बेसिस पे यहाँ राइट आंसर क्या होना चाहिए? तो जो टाइल है ये इसे हम टैली भी कह सकते हैं, ये क्या हो सकता है? ये एक डायरेक्ट टैक्स था, तो यहाँ जो राइट आंसर जाएगा ऑप्शन सी जाएगा। अ, ऐसी क्वेश्चन फाइव है, what was population of France in 1789? 1789 में फ्रांस की पॉपुलेशन क्या थी? तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है वो है येस ऑफ कोर्स, वो हम कहेंगे फ्रांस की पॉपुलेशन थी 28 मिलियन। तो आप देखते हैं question number six, two treatise of government. अब ये एक बुक है, इसको लिखने वाले कौन थे? तो on the basis of the option हम कहेंगे यहाँ राइट आंसर जाता है ऑप्शन ए जॉन लॉकी। ऐसे क्वेश्चन सेवन है the spirit of the law, इसको लिखने वाले कौन थे? तो इस बुक को लिखने वाले, the spirit of the law को लिखने वाले हैं मॉन्टेस्की। ऐसे क्वेश्चन एट है, how many colonies of America were liberated from Britain with the help of France? अब देखो जैसे फ्रांस ने ब्रिटेन से थर्टीन अमेरिकन कॉलोनी को लिबरेट किया था, तो यहाँ राइट आंसर ऑफ कोर्स हम कहेंगे थर्टीन होना चाहिए। और यही वन ऑफ द रीज़न था जिसकी वजह से फ्रांस के ऊपर काफ़ी कर्जा भी बढ़ गया था और उन्होंने टैक्सेस बढ़ाने का प्लान आउट किया राजा ने। ऐसे चलते हैं क्वेश्चन नाइन के लिए। Before 1789 when was the meeting of the S A general conducted for the first time? कब जो है फर्स्ट, uh, मीटिंग जो है, ये कहेंगे लास्ट मीटिंग कब कंडक्ट हुई थी एस ए जनरल की? 1789 से पहले जो हुई थी वो लास्ट मीटिंग ही कही जाएगी। तो वो ईयर आपको बताना है, वो ईयर है यहाँ पर ऑप्शन सी जो है राइट आंसर 1614 को। ऐसी क्वेश्चन टेन है, क्वेश्चन टेन हम कहेंगे when did Louis sixteen call an assembly together, uh, an assembly of estate general to pass proposals of new taxes? तो यहाँ पर आपको ये पता होना चाहिए कि जब भी, uh, फ्रांस में कभी टैक्सेस का काम होता था, टैक्सेस लगाने का, तो राजा अकेला वो डिसीजन नहीं लेता था, तो उनको एस्टेट जनरल की मीटिंग बुलानी होती थी। वो मीटिंग जो है कब बुलाई गई थी? तो यहाँ जो राइट आंसर है वो है फाइव मई 1789 option A right answer है। क्वेश्चन 11 है, for an assembly of estate general to pass proposals for new taxes how many members were sent by the third estates. Third estates ने कितने मेंबर भेजे थे? जैसे फर्स्ट एस्टेट, सेकंड एस्टेट और थर्ड एस्टेट। फर्स्ट एस्टेट ने भेजे थ्री, थ्री हंड्रेड मेंबर, सेकंड ने 300 और थर्ड ने 600 मेंबर्स अपने भेजे थे। तो यहाँ राइट आंसर 600 मेंबर्स है। द सोशल कॉन्ट्रैक्ट लिखने वाले कौन थे? अब ये बुक है, ये किसने लिखी है? रूसो ने लिखी है। यस ऑफ कोर्स। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। क्वेश्चन 13 है, बैस्टिली को डिस्ट्रॉय कब किया गया था? तो वो ईयर आपको बताना है। तो 14 जुलाई 1789 यहाँ पर राइट आंसर है। और इन सभी क्वेश्चंस के आंसर भी आपको almost at the end of the मैं वीडियो जरूर दूंगा, जिसमें आप 1 टू लास्ट तक देख सकते हैं अपने सभी के सभी क्वेश्चंस के आंसर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। एबेसियस वॉज ए, वो कौन थे? तो यहाँ ऑप्शन के बेसिस पे राइट आंसर जाएगा yes of course option C, वो एक प्रीस्ट थे। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। Who wrote an influential pamphlet called what is the third estate? तो यहाँ right answer yes of course यहाँ राइट आंसर है एबेसियस। क्वेश्चन 16 है, when did the assembly pass a decree abolishing a feudal system of obligation and taxes? यानी ये जो क्वेश्चन है इसके बेसिस पे बताना है कि जो असेंबली है उन्होंने एक लीगल ऑर्डर पास किया था जिसमें फीडल सिस्टम ऑफ ऑब्लिगेशन और टैक्सेस को ख़त्म करने की बात की गई थी, वो कब पास हुआ था? तो यहाँ राइट आंसर है ऑप्शन सी ऑन 4 अगस्त 1789। अब इस क्वेश्चन में आपको ट्रू फॉल्स बताना है, तो ट्रू फॉल्स का हम बोलेंगे ट्रू है या false. The National Assembly completed the draft of the constitution in 1791, तो यहाँ ये बिल्कुल सही है, ट्रू है, बिल्कुल सही है, ट्रू हम बोलेंगे। Louis 16 enter the secret negotiation with the king of, यानी किस राजा के साथ उन्होंने सीक्रेट अपनी नेगोशिएशन या बातचीत की थी? तो यहाँ राइट आंसर प्रशिया है। Marseillaise was a patriotic song composed by, Marseillaise एक पैट्रियोटिक सॉन्ग है जिसको कंपोज करने वाले कौन थे? तो यहाँ राइट आंसर है option B Roger de Lisle. Marseillaise is now the national anthem of, यह कहाँ का नेशनल एंथम है? तो यहाँ पर जो राइट आंसर जाता है वो है यस ऑफ कोर्स फ्रांस। और ऐसी क्वेश्चन जो मेरा है 21, among the different club Jacobin was a, यानी अगर डिफरेंट क्लब्स की बात करें तो जैकोबिन एक्चुअल में किस तरह का क्लब था वो आपको बताना है। तो ऑप्शन के बेसिस पे आप यहाँ पर अपना क्या आंसर देंगे? यस ऑफ कोर्स हम कहेंगे यहाँ जो राइट आंसर जाता है वो एक पॉलिटिकल क्लब था। यस ऑफ कोर्स ऑप्शन यहाँ जो राइट जा रहा है वो है डी। यहाँ हम कहेंगे डी का मतलब क्या है? Yes of course political club. अब चलते हैं क्वेश्चन 22, sans culottes literally mean those without knee breeches. अब सेंस का मतलब ही विदाउट होता है, तो विदाउट ब्रीचेस होने का मतलब क्या हो गया? यहाँ पर ये ट्रू है आंसर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो पैलेस है, महल है टुलरीज का, it was destroyed by the Jacobins on, Jacobins ने इस महल को कब डिस्ट्रॉय किया था? तो यहाँ राइट आंसर है ऑप्शन सी 10 अगस्त 1792। When was France declared as a republic? France को एक रिपब्लिक के तौर पे कैसे घोषित किया गया, कब घोषित किया गया था? तो ऑन, यहाँ राइट आंसर जाएगा ऑन ट्वेंटी फर्स्ट सितंबर 1792।
और the newly elected assembly in 1792 was called convention. आपको बताना है ये राइट आंसर है या रॉन्ग है, यानी ट्रू या फॉल्स है। तो यहाँ हम कहेंगे ये ट्रू है, बिल्कुल सही है, ट्रू है ये। और इसके बाद है हमारा एक important question, on twenty first January 1793 Louis sixteen was executed publicly at the place, यानी कौन सी जगह पे उनको एग्जीक्यूट किया गया था? On the opposite, on the basis of option यहाँ right answer option A de la Concorde. और ये मैंने आपको जो बोला था आंसर की है, ये कंप्लीट आंसर्स हैं जो आपने अब तक जितने भी क्वेश्चंस देखे हैं और ये आपको हेल्प करेंगे आपकी सॉल्यूशन वगैरह देखने में। और अब आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन। तो यहाँ फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, which one of the following group was not benefited by the French Revolution. इनमें से कौन सा ऐसा ग्रुप है जिसको FRENCH REVOLUTION का बेनिफिट नहीं हुआ? तो ऑफकोर्स यहाँ हम कहेंगे पीजेंट्स को हुआ, वर्कर्स को हुआ, एग्रीकल्चर लेबर्स को हुआ, लेकिन नोबल्स को नहीं हुआ। तो यहाँ राइट आंसर ऑप्शन सी है। Which of the following theory was propose by Montesquieu ने कौन सी थियरी दी थी? तो ये वैसे क्वेश्चन पहले आ चुका है, लेकिन थोड़ा सा आपको रिवीजन हो जाएगी। Theory of division of power है, तो ऑप्शन जो यहाँ राइट आंसर बी है। ऐसी जो बैटल वॉज यानी जो बेस्टले है, प्रिजन है, उसको हेट किया जाता था लोगों के द्वारा, क्यों? तो यहाँ राइट आंसर क्या है? Yes of course, because it stood for the despotic power of the king. और ऐसी जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, the greatest achievement of the National Assembly convened in France in seventeen ninety in 1789 was, उनकी सबसे बड़ी अचीवमेंट क्या थी जो 1789 में जो, अ, नेशनल असेंबली कन्वीन की गई थी? तो issuing of declaration of rights, यानी उन्होंने सबसे पहले राइट्स के बारे में बात किया था, डिक्लेयर किया था। ऐसे क्वेश्चन 5 है, why was the subsistence crisis caused in France? Subsistence crisis France में क्यों हुआ था? तो उसका सबसे बड़ा रीज़न क्या था? तो on the basis of option हम कहेंगे because जो इंक्रीज इन पॉपुलेशन है led to the rapid increase in the demand of food grains. Population की वजह से और डिमांड ऑफ फूड ग्रेन भी बढ़ गई, तो यहाँ ऑप्शन सी राइट आंसर है। So what did the red cap worn by sans culottes in France symbolise? जो रेड कैप थी वो किस चीज़ का सिंबल थी? रेड कैप जो है, तो रेड कैप का मतलब ही यहाँ पर लिबर्टी है, वो लिबर्टी का ही सिंबल थी वो। ऐसी क्वेश्चन जो मेरा नेक्स्ट है वो क्या है, uh, what was the subsistence crisis which occurred in, uh, frequently in France, यानी किस सबसिस्टेंस क्राइसिस की बात की गई थी? तो सबसिस्टेंस क्राइसिस क्या होता है? जो आपके जीने के लिए, आपकी लाइफ के लिए ज़रूरी है, और वो क्राइसिस फ्रांस में बार बार क्यों हो रहा था? वो था एक्चुअल में extreme situation endangering the basic means of livelihood, क्योंकि पॉपुलेशन बढ़ रही थी, एग्रीकल्चर प्रोड्यूस कम थे, तो ये रीज़न था उसका सबसे बड़ा। ऐसी जो which of the following decision was taken by the convention, इनमें से कौन सा डिसीजन कन्वेंशन ने लिया था? तो यहाँ पर हम कहेंगे जो राइट आंसर जाता है वो क्या है, उन्होंने फ्रांस को एक रिपब्लिक डिक्लेयर कर दिया था, तो ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट आंसर जाता है। तो with these questions I stop the video. I wish you all the very best. I hope so these questions are definitely going to help a lot in your examinations. So good luck and have very nice day.
बट इससे पहले कि मैं अपनी वीडियो को स्टॉप करूँ, आपको मैं उन सभी क्वेश्चंस के आंसर ज़रूर देना चाहूँगा ताकि आप मैच कर सकें, अपनी नॉलेज को जज कर सकें कि आपको कितनी इसमें से आंसर आते थे और कितने नहीं। और आई होप सो ये वीडियो आपके लिए 100% हेल्पफुल होने वाली है। और फिर भी किसी भी तरह की कोई रिक्वायरमेंट है तो कमेंट सेक्शन में जाके ज़रूर बताइएगा। I will definitely provide you another video as well. So thank you very much. But wait wait wait, मैं आपको कुछ और क्वेश्चन देने वाला हूँ। यहाँ देखिए, जैसे who wrote the influential pamphlet, वो जिसका नाम था what is the third estate, तो इसको लिखने वाले कौन है? तो यहाँ राइट आंसर है Abbesius, option B correct answer है। Which group of people did not join the Jacobin club, इनमें से किन लोगों ने जैकोबिन क्लब को ज्वाइन नहीं किया करता है? तो यहाँ राइट आंसर है men with property. French women demand the right, यानी इन्होंने किस राइट की डिमांड की थी जो फ्रेंच वीमेन थी? तो यहाँ राइट आंसर जाएगा येस ऑफ कोर्स, उन्होंने सभी के सभी राइट्स की डिमांड की थी, राइट टू वोट भी, to be elected into the assembly और टू होल्ड पॉलिटिकल ऑफिस। ऐसे क्वेश्चन 28 है, triangular slave trade took place between Europe, America and यहाँ, यहाँ राइट आंसर है अफ्रीका। और नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए यहाँ पर जब भी स्लेव्स फ्री हो जाते थे तो वो क्या पहनते थे? तो यहाँ पर जो राइट आंसर है येस ऑफ कोर्स हम कहेंगे वो रेड कैप पहनते थे। Upon becoming free the slaves wore. And question 30 है who were not considered passive citizens, passive citizens किनको नहीं कहा जाता था? यानी ये पैसिव सिटीजन्स वो होते थे जिनके पास राइट टू वोट नहीं था, लेकिन वेल्दी पीपल के पास तो राइट टू वोट था। तो यहाँ राइट आंसर वेल्दी पीपल है, अमीर लोग हैं जिनको पैसिव सिटीजन्स नहीं कहा जाता था। ऐसे क्वेश्चन 37 है, the term old regime is usually use to describe, यानी जो ओल्ड रिजाइम टर्म यूज़ किया गया वो किसके लिए यूज़ किया गया? तो यहाँ राइट आंसर क्या जा रहा है, society and institution of France before 7089 AD। तो यहाँ राइट आंसर ऑप्शन सी है, yes of course option C. तो यहाँ राइट आंसर क्या होना चाहिए? Yes of course right answer था ऑप्शन सी। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। In the war against Prussia and Austria the French army sang, उन्होंने कौन सा जो है सॉन्ग गाया था? तो येस ऑफ कोर्स वो सॉन्ग है Marseillaise, composed by the poet Rouget de Lisle. Who led the representatives of the third estate in Versailles in twenty June, तो उनको लीड करने वाले कौन थे? तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है मिराबी एंड एबिसियस। और क्वेश्चन 40 यहाँ पर जा रहा है वो है under the Robespierre's government the use of the more expensive white flour है। इसका मतलब है कि सभी सिटीजन्स को क्या करना होता था, सभी सिटीजन्स को खाना होता था, मीन्स जो आम आदमी खाएगा, मीन्स स्पेशल लोगों के लिए नहीं था। तो यहाँ राइट आंसर जाएगा yes of course option C.